नवस्कार सस्रीकाल जै जोहार आप देख रहे हैं जी एन भारत जन जन तक सोचल मेडिया में वाइरल हुआ जारखन में लॉगड़न लगाने की बाद कोरोना के नए वरियंट का हवाला देकर लॉगड़न लगाने की बाद मुख्यमंतरी कारेले ने बताया कि सी एन के नाम पर वाइरल किया गया पोस्ट फरजी है नमस्कार मैं हूँ दिवयरानी और आप देख रहे हैं जी एन भारत राजी में मुख्यमंतरी हेमन सोरेन के नाम पर लॉगड़न लगाने का पोस्ट वाइरल हो रहा है इसमें प्रदेश में कोरोना के नए वारियंट का हवाला देकर लॉगड़न लगाने की बात कही गई है इस पर मुख्यमंतरी कारेले की तरफ से बयान जारी कर कहा गया है कि सी एन के नाम पर पोस्ट वाइरल किया गया पोस्ट फरजी है राजे सरकाव ने COVID-19 के नाम पर लॉगड़न लगाने का कोई फैसला नहीं लिया है तरसल हेमन सोरेन के वेरिफाइड जैसा एक बनावटी ट्विटर एकाउंट पर लिखा मैसेज वाइरल हो रहा है जिसमें लिखा है मेरे जार्खन वासियों आप सभी को मालूम होगा कि एक घातक वैरियंट आया है जिसका नाम ओमिक्रॉन है आप सभी की सुरक्षा के लिए जार्खन में लॉगड़न लगने वाला है 6 दिसम्बर से 31 जन्वरी 2022 तक स्कूल, ओलेज, इंसिटूट, आंगनबाधी, केंद्र, धर्मस्थान, पार्च सब बंद रहेंगे जार्खन पुलीस को यह निर्देश देया गया है कि इस मामले की जांच करें और परजी पोस्ट करने वाले के खिलाब कानुनिक कारवाई की जाए अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहे जी एन भारत के साथ भन्यवाद